तो तो जो आज वेल्कम बैक तो टे चैनल वेल्कम बैक टू एल्के उबाइक आज हम बात करेंगे ड्यूक 390 ब्यास 6 मॉडल इसके बारे में हम प्राइस पॉइंट के बारे में बात करेंगे और क्या डिफ्रेंस आया मेजरली क्या चेंजेज आये बीएस फॉर और बीएस इक्स आपको पूरा डीटेल्स रिव्यू बताएं प्लस प्राइस पॉइंट और बताएं कि कितनी जल्दी से जल्दी ये शोरूम्स में आएगी तो चलिए शुरू करते हैं तो गाइस बात कर लेते हैं संज तो सबसे बहुएं बहुक्त पहला जो चेंज है मैने जो किया है पहला जो आ रहे हैं इसका और सबसे में शरुम्स कारव सखेंज कर दिये हैं आप चेक और सकते हैं कि पुराने मॉडल में ग्राफिक font कितने बड़े आ रहे थे और अब जो आई है BS6 model तो उसमें font कितने change किये छोटे font कर दिये और अब देख सकते हैं मैंने image डाली है तो Duke 790 से थोड़ा इसका panel जो है मिलता जुलता panel है यह BS6 model का तो यह काफी changes मुझे दिखे और अब next बात कर लेते हैं नेक्स बात करते हैं तो नेक्स बात कर लेते हैं नेक्स यह इसमें चेंज आया है इसमें catholic converter with oxygen तो यह मेजर चेंज दिखा है हाला कि यह BS6 model की अब तक की जितनी बाइक्स आ रही है तो उसमें यह आई रहा है इंडेट्री हो गया है बैसिकली pollution की वज़े से तो नॉम्स इसके BS6 model इसलिए रखा गया है कि pollution free रहे बाइक्स तो यह changes कुछ किए गया है तो बात कर लेते हैं आगे major change major change के बारे हम बात कर लेते हैं सबसे major change रहा है इसका तो quick shifter इसमें दिया है यह बहुत अच्छी चीज है basically quick shifter क्या होता है जब gears ups and downs करते हैं तो उसमें काफी काम आता है यह ECU से connected रहता है basically तो यह काफी अच्छी चीज है और ECU change हुआ है और basically इसका sound वगेरा तो काफी कुछ same रहा है और बात कर लेते हैं जो और changes हुए हैं तो और changes यह हुए है basically इसके color combination में काफी अच्छा change किया जाए color जो आया बेसिकली ओरेंज ब्लाक सिल्वर के साथ एक color आया है और काफी colors और change हुए हैं इसमें तो आप finally बात कर लेते हैं इसके power की तो power मेरे मेरे ख्याल से exact same रहेगा थोड़ा 0.6 0.5 something down होगा क्योंकि BS6 में power थोड़ा सा कम कर रहे हैं तो यह major changes बाकि पूरा 370 CC रहेगा वही six gear speed के साथ sleeper clutch के साथ तो उसमें कुछ changes नहीं हो जो आपका है single cylinder bike है वह वैसे ही रहेगा बाकि और कुछ changes नहीं होगा तो अब बात कर लेते हैं price point range के बारे हैं तो price point में मेरे खाल से चार से 5000 कुछ upgrade किया है basically यह जो बड़ा change दिया था मैंने जैसे आपको बताया है changes में major change दिया था कोई shifter वाला तो उसके बाद जो price point बढ़ाया गया है तो इतना जादा नहीं है मेरे खाल से maximum 5-6000 और maximum 10,000 तक increase होगा इसका rate तो लखनों में जैसी आती है test ride vehicle हम आपको जरूर उसका walk around और test ride देंगे तो वीडियो आपको कैसा लगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करें share करें और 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 भी काफे drag races वगरा आप check कर सकते हैं मेरे channel पर आपको मिलेंगे reviews काफी मिलेंगे तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो like करिए और नीचे Instagram की idea आ रहे होगो इसको follow कर सकते ह हैं उसके काफी नए नए अपडेट्स आते रहते हैं तो मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में बाइबाए टेक केर आप सेफ रहे हैं